My precious friend,
मेरे अनमोल मित्रों,
Isaiah 53 5.
आज का प्रतिज्ञा वचन यशायाह तिरपन पाँच से लिया गया है।
The last part says,
अंतिम भाग ऐसा कहती है
By his stripes we are healed.
कि उसके कोड़े खाने से हम चंगे हो गए हैं।
By his stripes we are healed.
उनके कोड़े खाने से हम चंगे हो गए हैं।
By his stripes you are healed.
उनके कोड़े खाने से आप चंगे हो गए हैं।
Yes, your healing is already sealed because God Himself came in the form of a man called Jesus and created the wounds in his own body.
आपकी चंगाई पहले से ही सुनिश्चित हो गई है क्योंकि परमेश्वर यीशु के नाम से इस दुनिया में आए और अपना शरीर में सारा घाव को आपके लिए उठा लिए।
This talks about the wounds of Jesus, which brings healing to you, healing to me.
ये प्रभु यीशु के घाव के बारे में बात करती है जो आपके और हमारे लिए चंगाई को लाती है।
Why should He come to bring us healing?
हमारी चंगाई के लिए उनको क्यों आना है?
It is because of His heart, which longs for His children to be healed.
ये उनके उस दिल के लिए है जो अपने बच्चों की चंगाई के लिए तरसता है।
In Lamentation chapter 2 and verse 13,
बिलाप गीत दो तेरह में ऐसा लिखा हुआ है,
God Himself cries like this
परमेश्वर स्वयं वहां ऐसे रोते हैं,
O daughter of Jerusalem,
हे यरूशलेम के पुत्री,
O virgin daughter of Zion,
हे सिय्योन की कुमारी कन्या,
your wound is as deep as the sea.
तेरा दुख समुंदर के समान है।
In the Indian version Bible, it says, Your wound is as large as the sea.
भारतीय भाषा में जो बाइबल है वहां लिखा है, तेरा घाव समुंदर जैसा बहुत बड़ा है, तुझे कौन चंगा कर सकता है?
Who can heal you? Your wound is so great, my child. Who in the world can heal you?
मेरा बच्चा, तेरा घाव इतना बड़ा है, इस दुनिया में कौन तुझे चंगा कर सकता है?
Yes, Job cried out, My burdens, my sorrow is so great, even heavier than the sands of the sea.
जी हाँ, आयुब रोते हैं, मेरा बोझ, मेरा दुख बहुत महान है, समुंदर के बालों से भी बहुत ज्यादा भारी है।
His children were killed, all of them were killed in just one day.
उनके सारे बच्चे एक ही दिन में उनका नाश हो गया।
His body was full of wounds,
उनके शरीर घाव से भरा हुआ था।
and he was scratching and scratching and scratching.
वो खुजली के ऊपर खुजली करते जा रहे थे।
He couldn't even wear his dress.
वो अपना कपड़ा भी ठीक से नहीं पहन सकते थे।
He had to sit in the dust on the road.
वो रास्ते के धूल के ऊपर बैठे हुए थे।
He lost his house, lost all his possessions,
वो अपना घर खो दिए, अपना सारा दौलत खो दिए।
lost all those who were around him, loving him and caring for him in just one day.
एक ही दिन में जो उनके करीब थे, उनके आसपास थे, उनसे प्रेम करते थे, एक ही दिन में वो सबको खो दिए।
His name was gone.
उनका नाम खत्म हो गई थी।
His wife also was not a woman of faith.
उनके पत्नी भी एक विश्वासी औरत नहीं थी।
No comfort from her.
उनसे कोई सांत्वना उनको नहीं मिला।
He said, My sorrow is so great.
वो कहते, मेरा दुख बहुत ही महान है।
That's the same way God cries when He looks at us.
परमेश्वर जब हमारी ओर देखते हैं, उसी तरीके से वो रोते हैं।
My daughter, my son, your sorrow, your wound is so deep and so great.
मेरी बेटी, मेरा बेटा, तेरा दुख, तेरा घाव बहुत ही गहरा, बहुत ही भयानक है।
It's so huge like the sea.
यह समुद्र के समान अपार है।
And in Jeremiah chapter 8 and verse 22,
यिर्मयाह आठ बाईस में कुछ ऐसा लिखा है।
he says,
वो कहते हैं,
Is there no balm, no medicine in Gilead?
क्या गिलाद देश में कुछ बलसान की औषधि नहीं?
Is there no physician there?
क्या वहां कोई वैद्य नहीं है?
Why then there is no healing for the wound of my people?
तो क्यों मेरे प्रजा अपने घावों से चंगा नहीं हुए हैं?
It is for this reason Jesus, God Himself, came into the world to bring healing for you and me.
इसीलिए प्रभु यीशु जो स्वयं परमेश्वर थे, आपके और हमारे लिए इस दुनिया में आए हमें चंगा करने के लिए।
He allowed Himself to be taken to the cross and nailed on the cross.
वो अपने मर्जी से अपने आप को सलीब में कुर्बान होने के लिए दे दिए।
All his clothes were taken away.
उनके सारे कपड़े छीन लिया गया था।
He was bare naked.
वो बिल्कुल नग्न थे
And they whipped him.
और उनको चाबुक से मारा गया,
Flesh came out.
मांस निकाल आया।
Just like we have wounds in our heart, wounds in our body, wounds in our life.
उसी तरीके से जहां हमारे दिल में, हमारे शरीर में, हमारे जीवन में घाव रहता है,
He went through those wounds, he carried it on his body.
वो उस घाव से गुजरे, अपने शरीर में उस घाव को लेके चले।
Yes, my friend.
जी मेरे मित्रों,
Added to that shame, criticism, unjust, wrong accusations.
उसके अलावा शर्मिंदगी, निंदा और बेबुनियाद आरोप से उनको गुजरना पड़ा।
And they pierced his heart with these wickedness,
इस दुष्ट कामों से उनके दिल को घायल किया गया,
deep wounds,
गहरा घाव
and emptiness and nakedness, having lost everything in life.
और खालीपन, नंगापन जीवन में हर एक बातों को खो चुके थे।
And his blood and his water in his body came out.
और लहू और जल उनके शरीर से बाहर निकल आया।
Yes, to bring healing to you.
जी हाँ, आपकी चंगाई के लिए,
Why the blood of Jesus Christ had to be shed to bring healing to us?
हमारी चंगाई के लिए प्रभु यीशु की लहू को क्यों बहना था?
It is through that blood we receive healing from all our sins.
ये लहू के माध्यम से हमारी सारी गुनाह से हमें चंगाई मिल जाती है।
The curses brought by sin is cleansed by the blood of Jesus Christ.
गुनाह के वजह से जो श्राप आता है वो प्रभु यीशु के लहू के माध्यम से धुल जाता है।
The Bible says in Proverbs 20 and verse 30,
Bible कहती है नीतिवचन 20 उसका 30 में,
for a person to be cleansed,
एक व्यक्ति को शुद्ध होने के लिए
he or she has to be beaten.
उनको मार खानी पड़ती है।
And it is the wounds that comes through that beating which will cleanse that person from their sins.
वो मार खाने से जो घाव बनता है वो घाव उनको उनके गुनाह से शुद्ध करता है।
Yes, the body of Jesus was beaten for blood to come out.
यीशु के शरीर को मार खाना पड़ा था ताकि लहू बह जाए।
His body was clean and pure.
उनका शरीर पवित्र और शुद्ध था।
And today his pure blood cleanses us from all sin.
आज उनके पवित्र लहू हमें सारे गुनाह से साफ करता है।
And water came out of his body when he was beaten.
जब उनको मारा गया उनके शरीर से जल निकल आया।
When the water leaves our body, we die.
जब हमारे शरीर से जल निकल जाता है हम मर जाते हैं।
Jesus shed that water from his body so that it will become living water to bring healing to our bodies.
यीशु अपने शरीर से जल बहाए थे ताकि वो जल जीवन जल बनकर हमारे शरीर को चंगा कर दे।
Today, the Holy Spirit, the Spirit of Jesus comes and heals our sicknesses.
आज पवित्र आत्मा, प्रभु यीशु की आत्मा आकर हमारी बीमारी से हमें चंगा करते हैं।
And thirdly, the wounds that come to our heart because of the nakedness, emptiness, losses in our lives because of financial problems.
और तीसरी बात, खालीपन, नंगापन, नुकसान और आर्थिक कठिनाई की वजह से हमारे दिल में जो घाव आता है,
Yes, Jesus brought healing through his wounds on the cross.
यीशु सलीब में अपने घाव के माध्यम से हमारे जीवन में चंगाई को लाए हैं।
2 Corinthians 8 9 says,
दूसरा कुरिन्थियों 8:9 में ऐसा लिखा है,
Though Jesus was so rich in heaven, he became so poor that through his poverty, you and I can be made rich.
प्रभु यीशु स्वर्ग में बहुत ही धनी थे, लेकिन वो कंगाल बन गए ताकि उनके कंगाल बन जाने से हम धनी बन जाएं।
He became so poor, naked on the cross to bring healing for your financial difficulty, shame, and pain because of that.
वो बहुत ही कंगाल बन गए, सलीब में बिल्कुल नग्न थे, ताकि आपकी आर्थिक कठिनाई के वजह से जो शर्मिंदगी और दर्द का सामना आपको करना पड़ता है उससे आजाद कर सकें।
Today you will be healed.
आज आप चंगे हो जाएंगे।
And the only way is Jesus.
और एकमात्र मार्ग है प्रभु यीशु।
Come to Jesus.
यीशु के पास आएं, यीशु के पास रोएं, यीशु के नाम से मांगें।
Cry to Jesus. Ask in the name of Jesus. He will heal your wounds caused by sin.
गुनाह के वजह से जो घाव आया है उसको चंगा करेंगे।
He will heal the wounds in your body because of sickness.
बीमारी के कारण जो घाव आपके शरीर में हुआ है उसको चंगा करेंगे।
He will heal the wounds in your life because of poverty, financial difficulty, and the shame because of that.
आर्थिक कठिनाई, गरीबी और शर्मिंदगी की वजह से जो घाव आपके जीवन में आया है उससे वो आपको चंगा करेंगे।
In the name of Jesus, be healed and receive Jesus in your heart.
यीशु के नाम से चंगे हो जाएं। अपने दिल में यीशु को ग्रहण कर लें।
Come out of sin.
पाप से बाहर आ जाएं, डर से बाहर आ जाएं, शर्मिंदगी से बाहर आ जाएं,
Come out of fear. Come out of shame and be healed in Jesus' name.
यीशु के नाम से चंगे हो जाएं।
Amen.
आमीन।
Thank you, Jesus.
धन्यवाद यीशु।
God bless you.
परमेश्वर आपको आशीष दें।
Enjoy this healing from Jesus.
यीशु के माध्यम से चंगाई का आनंद लें।